नमस्कार, सलाम, इंडिया की बात में आपका स्वागत है। मैं हूं मुकुल सरल। आज हमारे सामने तीन अहम मुद्दे हैं जिन पर हम चर्चा करेंगे। मुद्दा नंबर एक, नाबालिग मामले में ब्रजभूषण को दिल्ली पुलिस की क्लीन चिट। अब आगे क्या करेंगे महिला पहलवान? मुद्दा नंबर दो, Manipur और उत्तराखंड में बिगड़ते हालात, दोनों जगह राज्य फेल। और तीसरा मुद्दा है, ट्विटर के पूर्व सीईओ जैक डोर्सी के खुलासे से क्यों बौखलाई BJP? इन तीन मुद्दों पर बात करने के लिए हमेशा की तरह हमारे साथ हैं दो खास मेहमान, भाषा सिंह और उर्मिलेश जी। तो शुरुआत भाषा आपसे। पहला मुद्दा, नाबालिग मामले में जो अभी अभी हम जब ये शो रिकॉर्ड कर रहे हैं, ब्रेकिंग न्यूज आई है कि दिल्ली पुलिस ने लगभग बचा लिया है, क्योंकि सबसे महत्वपूर्ण मामला नाबालिग यौन शोषण का था और उसमें लगभग क्लीन चिट देते हुए क्लोज़र रिपोर्ट उसमें दाखिल की है। तो ये मामला कहां पहुंचा, इस पर क्या है आपका पंच?
एक बात बहुत साफ है कि ऐसा ही दिल्ली पुलिस को कहा गया था और वैसा ही बिल्कुल हूबहू वैसा ही उसने किया। इसके बारे में सारे कयास यही थे कि गृह मंत्री Amit Shah जी के नेतृत्व में चलने वाली दिल्ली पुलिस Brijbhushan Sharan Singh को बचाने के लिए सारे यथासंभव प्रयास करेगी। उसी दिशा में वह बढ़ी है और ऐसी पूरी उम्मीद बन रही है कि महिला पहलवानों का आंदोलन अभी लंबा खिंचेगा, न्याय बहुत दूर है।
उर्मिलेश जी, इस पर क्या है आपका पंच?
देखिए मुकुल, आ, मुझे ऐसा लगता है कि दिल्ली पुलिस ने जो कुछ किया है उसके लिए कहीं न कहीं मैनेजमेंट हुआ है और जो आंदोलन चल रहा था उसी आंदोलन के दरमियान मुझे लगता है कि इस पूरे पहलू को मैनेज किया गया है, जिससे कि नाबालिग जो लड़की थी अब वो बालिग है नाबालिग है वो अलग विषय है, लेकिन उसके परिवार को जिस तरह मैनेज किया गया, अब उसके बाद दिल्ली पुलिस को और अदालत को भी ये लॉजिक मिल गया कि भाई ये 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 गुनाह नहीं बनता, दूसरे किसी केस में दूसरी धाराओं में केस चल चलेगा, लेकिन इस केस में पाक्सो में नहीं चलेगा। ये जो खबर आ रही है उसका यही निचोड़ है।
आ, मुकुल, आपका क्या पंच है इस पे?
आ, मेरा पंच इस पर यह है कि अब लड़ाई बहुत लंबी होने वाली है। किसान आंदोलन जैसे तेरह महीने चला था, शायद ये महिला पहलवान आंदोलन भी तेरह महीने या हो सकता है कि उससे भी आगे लड़ाई लड़नी पड़े, क्योंकि साफ हो गया है कि दिल्ली पुलिस, दिल्ली पुलिस यानी सरकार Brijbhushan Sharan Singh को बचा रही है। और ये एक बड़ा महत्वपूर्ण, इतने लंबे आंदोलन के बाद ये चार्जशीट आई है। लगा था कि दिल्ली पुलिस कुछ तो उसमें आगे कदम बढ़ाएगी, लेकिन इस आंदोलन का भी कोई असर नहीं पड़ा है। तो अब नए सिरे से मुझे लगता है कि महिला पहलवानों और सिविल सोसाइटी को ये रणनीति बनानी होगी कि आंदोलन से कैसे दबाव बन सकता है और कैसे न्याय हासिल हो सकता है।
आ, तो उर्मिलेश जी और भाषा जी, इस पर हम फिर बातचीत आगे बढ़ाते हैं। आ, अब ये बिल्कुल साफ हो गया है कि बृजभूषण सिंह को बचाया जा रहा है और ये पहले से ही दिख रहा था, लेकिन इतना समय दिया गया और आज जब ये चार्जशीट दाखिल हुई है तो इसका ये नतीजा निकला। अब क्या देख रही हैं आप, किस तरफ जाएगा आंदोलन? क्योंकि आंदोलनकारियों ने भी मीटिंग की है, कल महिला पंचायत हुई है और उसमें ये कहा गया कि हम इस पर विरोध पूरे राष्ट्रीय स्तर पर अब जताएंगे। तो क्या इसकी राजनीतिक मायने हैं, क्या इसके कानूनी पहलू हैं, इस पर जरा बताइए।
देखिए, एक बात बहुत साफ है, जैसा जस्टिस लोकूर ने कहा, मदन लोकूर ने, कि ये रीविक्टिमाइजेशन ऑफ द विक्टिम्स है, यानी जो लोग शिकायत दर्ज करा रहे हैं जिनका यौन शोषण हुआ है, उनको दोबारा से पीड़ित करने के लिए इस बार दिल्ली पुलिस और पूरा तंत्र उतरा हुआ है। ये सबसे बड़ी गवाही जो आज दिल्ली पुलिस ने किया उस दिशा में है और इसकी पृष्ठभूमि बन गई थी जब वो जो नाबालिग पहलवान के पिता पर दबाव बनाया जा रहा था, वो खुद कह भी रहे हैं, मतलब ये हैरानी की बात है कि वो खुद कह भी रहे हैं कि उन्हें जिंदा रहना है, उनको अपने परिवार को जिंदा रहना है। और लोग ये भी पूछ रहे थे कि क्या आपको कुलदीप सेंगर वाले इंसिडेंट याद दिलाया जा रहा था, लोग ये भी बता रहे थे, कल भी इसका चर्चा हो रहा था महिला पंचायत में। तो एक बात बहुत साफ है कि ये सरकार पूरी निर्लजता से, मतलब कोई ऐसा भी नहीं है कि कोई छुपा के काम किया जाए, पूरी बेशर्मी के साथ Brijbhushan Sharan Singh को बचाने के लिए किसी भी हद तक जाने के लिए तैयार है। अपनी साख उसने दांव पे लगा दी है। और ये सब कुछ तब हो रहा है जब भारतीय ओलंपिक संघ से लेकर अंतर्राष्ट्रीय जितनी संस्थाएं हैं सबने कहा है कि यौन शोषण का आरोप गंभीर है, लेकिन गिरफ्तारी तुरंत, क्योंकि नाबालिग वाले मामले में हो सकती थी, इसलिए इस पूरे मामले को ही रफा दफा करके दिल्ली पुलिस ने, Anurag Thakur जी ने जो वादा किया था कि 15 तारीख को देखिए हम क्या करेंगे, तो न्याय क्या कर सकती है मोदी सरकार, जो वादा उन्होंने Anurag Thakur जी ने कहा था ना कि हम 15 तारीख को पता चलेगा, स्पोर्ट्स मंत्री को पता था कि दिल्ली पुलिस 15 तारीख को चार्जशीट करेगी, यानी वेब सीरीज में जो दिखाया जाता है ना उससे भी बढ़कर हकीकत में हो रहा है कि Anurag Thakur जी ने उस समय चार्जशीट पढ़ ली थी, पता चल गया था और कह दिया था कि 15 तारीख को हम ओपन करेंगे, तो मामला खुल गया।
उर्मिलेश जी, जैसे डाइल्यूट किया जा रहा है मामला, अब नाबालिग मामले में एक तरह से और पूरे देश में एक संदेह पैदा करना, पूरे केस को ही मशकूक करना, संदेह संदेह उस पर डालना कि ये सब फर्जी, क्योंकि पहले से यही प्रोपेगेंडा किया जा रहा है कि ये महिला पहलवान हैं, सिर्फ हरियाणा की हैं कुछ, तो इस जो आई है आज चार्जशीट, जो पुलिस का कदम है, इससे आगे आने वाला जो, क्योंकि एक एफआईआर तो अभी लागू है कि जो बालिग पहलवान है उन्होंने भी यौन शोषण का आरोप लगाया, इसके और राजनीतिक इसका जो आगे परिणाम आएंगे, क्या इससे भी बिल्कुल BJP को कोई डर या वो शुबा नहीं है?
जी जी। या या। देखिए, भारतीय जनता पार्टी आमतौर पे जो समाज का पढ़ा लिखा समझदार तबका है, जो राजनीति को, सियासत को, धर्म को जानता है, वो उसके सामने तो बिल्कुल वो बेपर्दा है ये पार्टी।
लोगों को मालूम है कि इस पार्टी का धर्म से कोई नाता नहीं है, ये अधर्म के साथ खड़ी रहने वाली पार्टी है, इसका कर्म से कोई मतलब नहीं है, ये कुकर्म में ज़्यादा, कुकर्म को ज़्यादा मजबूती के साथ डिफेंड करने वाली पार्टी है। ध्वंस कर देती है किसी इमारत का, किसी उपासना स्थल का, भले ही वहाँ कोई उपासना हो ना हो, कोई कुछ नहीं कर पाता। इस पार्टी के बारे में आप इसका इतिहास भूगोल पूरा देख लीजिए। आई मीन बिल्कुल साफ साफ नजर आता है कि जो ये पार्टी कहती है, जिस तरह की प्रतिबद्धताओं की दुहाई देती है, उससे इसका कोई एसोसिएशन नहीं है, कोई नाता नहीं है। लेकिन इसके बावजूद हमारे समाज में इतनी बड़ी आबादी देश की है, समाज की है, जो संवैधानिकता को, कानून को, सामाजिक मूल्यों को, धर्म को ठीक से नहीं जानती, न पहचानती है। तो अज्ञान का जो इतना विशाल आनंद लोक है अपने मुल्क में, उसका इस्तेमाल करती है ये पार्टी, जो मुझे लगता है। क्योंकि बहुत बड़ी जो आबादी है, आप देखिए मीडिया को, सोशल मीडिया को भी देखिए, तो लगता है आपको कि कितना अज्ञान हमारे समाज में है। और ये सदियों का अज्ञान है, सदियों का। हमारी जो स्मृतियां हैं, हमारे जो पुराण हैं, हमारी जो दंत कथाएं हैं, उनमें अज्ञान भरा पड़ा है। और वो जो अंधविश्वास है, वो जो अज्ञान है, परकुलेट करके यहाँ तक पहुँचा है। तो हमारा ये कहना है कि BJP को इस पर बड़ा भरोसा है, अज्ञान पर बहुत भरोसा है। और यही वो कारण है जिसके तहत वो इतनी बेशर्मी के साथ ब्रजभूषण प्रसाद सिंह को, शरण सिंह को लगातार डिफेंड किए जा रही है। एक ऐसा व्यक्ति, कोई भी व्यक्ति आप देखिए विपक्ष में, अगर थोड़ा उसके पास पैसा दिखाई देता है, थोड़ी उसकी इमारतें अच्छी दिखाई देती हैं, तो ईडी चली जाती है, सीबीआई चली जाती है, <laughs> तमाम एजेंसियां चली जाती हैं। तमिलनाडु के एक मिनिस्टर के यहाँ छापा पड़ा, वो बीमार पड़ गए वगैरह।
जी जी।
मैं नहीं जानता कि उनके पास क्या है, वो तो प्रमाण की बात है। लेकिन एक व्यक्ति जिसके पास पचास कॉलेज हैं, जिसके पास पचास पचपन कॉलेज हैं, जिसके पास हेलीकॉप्टर उनके घर के सामने खड़ा रहता है, जिनके पास इतनी बेशुमार संपत्ति है, संपदा है, कोई पूछने नहीं जाता कि भाई आपका सोर्स क्या है।
नहीं, इसमें आ,
लेकिन
तो
मैं
इसमें एक चीज, एक चीज देखिए, देखिए उर्मिला जी, अभी हम पहले वाले केस के बारे में बात कर रहे हैं जिसपे क्लोज़र रिपोर्ट दिल्ली पुलिस ने की।
हमारा हम्म
दूसरे का भी मुझे लगता है कि तकरीबन हाल वही होगा, क्योंकि जिस तरह से देखिए, नहीं नहीं इसमें दिल्ली पुलिस,
जब जे देखिए देखिए इसमें ये बड़ा अच्छा सवाल है।
आ, मैं इसमें आ,
देखिए नहीं, मैं इसमें एक चीज कहूंगी कि जैसे आप बात कर रहे हैं ना कि तमाम अज्ञानता, ये सब बहुत ज्ञानी लोग हैं और दिल्ली पुलिस तो सबसे ज्यादा ज्ञानी है क्योंकि वो सीधे सीधे गृह मंत्री के अंडर में आती है। तो कानून क्या है वो तो छोड़ ही दीजिए, लेकिन कानून तो ये कहीं नहीं कहता कि आप विक्टिम को, वो भी सेक्सुअल ऑफेंसर, ऑफेंडर जो है उसके घर में आप ले जाकर ये पूछें कि फोटो कहाँ है, वीडियो कहाँ है, ऑडियो कहाँ है, जब आपके साथ वो छेड़खानी कर, तो यानी मैं ये कह रही हूँ कि ये जो पूरा
जी। नहीं, अच्छा, एक मैं इस इस पहलू पर और मैं जी
नहीं, लेकिन मुकुल जी
हिसाब है।
जी।
एक बात बताऊँ मैं आपको, देखिए हमारे देश में क्या है कि जो पड़ताल करने वाली एजेंसियाँ हैं वो सरकार की गुलाम हैं। जो डेमोक्रेटिक कंट्रीज हैं दुनिया के आमतौर पे वहाँ जो पड़ताल करने वाली एजेंसियाँ होती हैं, इन्वेस्टिगेशन करने वाली एजेंसियाँ होती हैं, उनको एक ऑटोनॉमी होती है, एक रिलेटिव ऑटोनॉमी। अब जैसे उदाहरण के तौर पे अमेरिका, जिसको हम अक्सर आई मीन आलोचना जिसकी करते रहते हैं, वहाँ पर जो एजेंसीज हैं पड़ताल करने, इवन ब्रिटेन में वो प्रेसिडेंट और प्राइम मिनिस्टर के घर पहुँच जाती हैं जाँच करने, लेकिन आपके यहाँ तो एमएलए एमपी के यहाँ नहीं पहुँच पाती अगर वो सत्तारूढ़ दल का है।
हाँ तो मैं इसमें यही कह रहा था कि देखिए इसमें बिल्कुल साफ ये हमें दिख रहा था पहले दिन से कि Brijbhushan Sharan Singh को बचाया जा रहा है, बचा लिया जाएगा।
एग्जैक्टली
आंदोलन जिस तरह जनवरी में हुआ, फिर अप्रैल से शुरू हुआ, और ये सब मतलब आम आदमी बच्चा भी ये कह रहा था कि भाई आप एक केस में मनीष सिसोदिया वाला केस, वो सही है गलत है वो, पर वहां आपको जमानत भी नहीं मिलेगी और कहा जाएगा कि ये सबूतों को, क्योंकि प्रभावशाली व्यक्ति है, इसे छेड़छाड़ कर सकते हैं, लोगों को प्रभावित गवाहों को कर सकते हैं। और एक आदमी जो बलात्कार यौन शोषण के आरोप में घिरा है, उसे बिल्कुल छूट रहती है, वो कितना प्रभावित करे। और ये प्रभावित करने का ही मसला है कि एक डेढ़ महीने बाद उसके पिता के बयान, नाबालिग लड़की के पिता के बयान बदलते हैं।
Exactly.
और ये तो इसमें दो एक बड़ा गंभीर ये मामला आया। ये कोई एक मामला नहीं है कि चलिए ब्रजभूषण बच गया या कुलदीप सेंगर पहले बचाया गया उसे या कोई और। खतरा ये है कि एक तो ये हमें ये जो भारतीय जन नागरिक है, जो जनता है, जिसके नाम पर वो पार्टी है, मतलब उस जनता में ये एक संदेश जा रहा है कि एक तो आप कुछ भी कर लो, सत्ता के अगर खिलाफ आप हैं तो आपको ही नुकसान होगा, उन्हें कुछ उनका बाल बांका नहीं होगा।
अगर साथ
दूसरा संदेश ये जा रहा है कि खेल में पहले ही महिला खिलाड़ी बहुत कम है। अब ऐसे सारे एसोसिएशन, हमने न्यूज़ क्लिक पे बहुत रिपोर्ट छापी है, केवल एक कुश्ती महासंघ का ही मामला नहीं, बहुत सारी चीज़ में। हरियाणा में खुद एक मंत्री यौन शोषण के मामले में घिरा है। तो वो लड़कियां, वो महिला साथी, वो कैसे आएंगी आगे और कोई कार्रवाई नहीं संदीप सिंह जी।
और वो मंत्री पर कोई कार्रवाई नहीं हुई सिवाय उनको एक तरह से थोड़ा सा पद हटा दिया गया या कुछ किया गया, कोई बड़ी कार्रवाई नहीं हुई।
जी, तो एक ये उन्हें ये भरोसा है कि जो उनकी हिंदुत्व की राजनीति है वो हम आगे भी बात करेंगे, चाहे वो उत्तराखंड है, चाहे उन्होंने वो एक विद्वेष नए ढंग का मणिपुर में बोया, मतलब उन्हें भरोसा, जो अज्ञानता की बात कर रहे थे, आप अगर यहाँ एक पड़ताल लेकर भी आ जाएं पूरी, तब भी जो उनका एक भक्तगण है वो ये मानेगा कि ये सब, हाँ, वो यहाँ से लेके पूरा वो Jack Dorsey तक जो बात जाती है, कोई भी कुछ भी खुलासा कर दे उस पर ये मान लेते हैं कि ये सब झूठ है और ये देश पर हमला तो
एग्जैक्टली एक जो कॉन्स्टिट्यूएंसी
लेकिन यहाँ पर तो देश पर हमला नहीं कर पा रहे हैं वो।
नहीं है। लेकिन ये BJP पर और इसे भी जातीय उसमें बांट करके हरियाणा का मसला है, जाट का मसला है, इस
खैर
एग्जैक्टली
तरह से इसे बांटा जा रहा है। यूपी का एक कद्दावर नेता, उसने रोड शो किया, इतना लंबा रोड, शक्ति प्रदर्शन, और वो बिल्कुल मतलब ये इसीलिए था कि वो दिखा रहा है।
नहीं शक, सिर्फ़ शक्ति प्रदर्शन नहीं, उसने तो घोषणा कर दी गोंडा की रैली में कि मैं चुनाव यहीं से लड़ूँगा 2024 में, यानी मेरा कोई भी बाल बाका।
यहीं से।
तो मुझे लगता है Anurag Thakur के पास चार्जशीट पहले पहुँची या Brijbhushan Sharan Singh के पास पहले पहुँची, ये अलग चर्चा का विषय हो सकता है कि ब्रिजभूषण तो हंड्रेड परसेंट सौ फ़ीसदी इस बात को लेकर आश्वस्त है कि उनका बाल बाका नहीं होगा, उनसे पूछताछ नहीं होगी और उन्हीं के घर में, क्योंकि कुश्ती महासंघ का दफ्तर है, मतलब इससे ज्यादा अवहेलना क्या हो सकती है देश के कानून की कि आप वहीं पर जहाँ पर वह व्यक्ति है और वो व्यक्ति कह रहा है कि मैं सो रहा हूं, वहीं आप महिलाओं को ले जा रहे हैं।
अच्छा एक मैं एक, एक बहुत इसे हमने क्योंकि मुद्दा दूसरे मुद्दे पे भी चलेंगे, एक छोटा सा आपसे टिप्पणी और आपसे भी कि अब आगे रास्ता क्या दिखता है, क्योंकि महिला पहलवान संघर्षरत हैं, उन्होंने कहा था पंद्रह तारीख तक का वो इंतजार कर रहे थे, तो क्या दिखता है कि आ, क्या रास्ता है आगे?
नहीं, रास्ता तो वही है, बिना सड़कों पे उतरे तो कोई काम होगा नहीं यहाँ पर। और एक बात तो बहुत साफ हो गई है कि ये जो कानूनी लड़ाई है ये निश्चित तौर पर कमजोर होती जा रही है और कमजोर करने के लिए दिल्ली पुलिस प्रतिबद्ध है, उसकी राजनीतिक प्रतिबद्धता है Brijbhushan Sharan Singh को बचाना। और जिस तरह से, क्योंकि क्योंकि ये देखिए जो पूरा पॉक्सो का मामला है, नहीं पॉक्सो का जो मामला है, इसमें अगर गवाह चेंज हो रहा है तो भी कंसर्न का मामला होता है।
हाँ, उसने हर मामले, चाहे दिल्ली दंगे हुए हमारे सामने, उसने जो आरोप पीड़ित थे जी जी
ऐसा नहीं होता है कि आप आज कुछ बयान दें, मैं आज आपके खिलाफ बयान दूँ और कल वो बयान वापस ले लूँ, इतना सहज और सरल नहीं है।
ये ये जुडिशरी कोर्ट पर भी है, क्योंकि कोर्ट ही उसे कंसीडर करेगा, ऐसे उसे
और इसको लेकर
देखिए देखिए ऐसा है मुकुल जी कि Brijbhushan Sharan Singh के पक्ष में सत्ता है, यानी राजनीति है, सत्ता राजनीति।
खारिज नहीं हो सकता है मामला। जी
धर्म भी उनके पक्ष में है, जो धर्म की परिभाषा दी गई अंडर कोट अंडर कोट। आपने देखा होगा अयोध्या के संत महात्मा बहुत सारे तथाकथित, वो उनके पक्ष में खड़े थे, उनके बीच में वो खड़े थे ब्रजभूषण जी। तो जो तथाकथित धर्म दिखाई देता है अपने यहाँ उत्तर भारत में, वो भी उनके पक्ष में खड़ा है और जो सत्ता राजनीति है उनके पक्ष में खड़ी है। तो इसका क्या मतलब हुआ? इसका मतलब ये हुआ कि सिर्फ जो संवैधानिकता है, सिर्फ जो हमारी आई मीन जाँच पड़ताल करने वाली एजेंसियाँ हैं और जो एक जो प्रशासनिक इकाइयाँ हैं, अगर ये इंडिपेंडेंटली इन्वेस्टिगेट करें या न्याय की खोज करें तभी कुछ न्याय हो सकता है, वरना बिल्कुल नहीं होगा। क्योंकि धर्म सत्ता उनके पक्ष में है, राजनीतिक सत्ता उनके पक्ष में है,
नहीं तो बस आखिरी एक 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 कमेंट,
और उस दिशा में उस दिशा में
संवैधानिक
एक ये
उस दिशा में।
सत्ता संवैध हाँ
सत्ता की बात हो रही है, लेकिन 2024 सामने है और हरियाणा में भी 2024 में चुनाव होना, क्या जैसे कहा जाता है कि BJP अगर डरती है तो चुनाव से डरती है और उसमें चुनाव में हार से, क्या उसे कोई डर नहीं है?
जी हाँ। देखिए, भारतीय जनता पार्टी खासकर जो साउथ जैसे स्टेट्स हैं, जैसे आप अभी कर्नाटक में आपने देखा, वहाँ उनको वाकई डर था, तो प्रधानमंत्री जी को झोंक दिया गया कि प्रधानमंत्री जी का चेहरा बहुत बड़ा है, मोदी जी का मैजिक है, फिर बजरंगबली को ला दिया गया।
कर्नाटक नहीं, पर उसका सबक नहीं लिया उन्होंने।
नहीं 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 नहीं, लेकिन
मैं मैं एक सेकंड एक
जी।
लेकिन जी।
सेकंड। तो मोदी मैजिक को भी उतारा गया, बजरंग बली को भी उतारा गया, दोनों पिट गए, ठीक है? और यार मैं नहीं कह रहा हूँ, आरएसएस ने कहा है, आरएसएस का ऑर्गेनाइजर कहता है कि ये दोनों काम नहीं वहाँ किए।
जी जी जी।
तो एक तो ये बात है, लेकिन क्या नॉर्थ के लिए भी यही सही है? मुझे नहीं मुझे नहीं लगता। मुझे लगता है कि नॉर्थ के लिए सही नहीं है। उत्तर भारत के ज़्यादातर जो स्टेट्स हैं, हिंदी भाषी राज्य खासकर, बंगाल को छोड़ दीजिए, उत्तर प्रदेश सॉरी हिंदी क्षेत्र में बिहार भी एक छोड़ा जा सकता है।
नहीं तो हिंदी क्षेत्र में राजस्थान में सरकार
नहीं नहीं नहीं।
हाँ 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 नहीं है, लेकिन लेकिन बड़ी ताकत है और कोई ठिकाना नहीं कि कौन जीतेगा कौन हारेगा।
इनकी नहीं है हिमाचल में सरकार बदली है। जी।
तो मेरा ये कहना है कि हिंदी क्षेत्र में आज भी स्थितियां ये हैं कि ये किसी भी तरह से अगर विपक्ष सावधान न रहा, एकताबद्ध न रहा, एकजुट न रहा, तो ये धारा को अपने पक्ष में कर सकते हैं, इसमें कोई दो राय नहीं है।
और
जी बिल्कुल
धारा बहत्तर
अभी सम, और
संभव ये।
से
मुझे लगता है कि उसमें समय भी है, लेकिन दूसरी तरफ मुझे एक बात जो साफ दिखाई दे रही है कि महिला पहलवान वाला मुद्दा और यौन शोषण वाला मुद्दा भारी पड़ रहा है।
जी।
हरियाणा में तो कम से कम बहुत तगड़ा है, और इसे इसीलिए वो दूसरे ढंग से पेश कर रहे हैं कि हरियाणा बनाम उत्तर प्रदेश, और उत्तर प्रदेश में वो कहीं से भी सीट में कोई कॉम्प्रोमाइज करने की स्थिति में नहीं है। शायद यही वजह है कि बृजभूषण को इस तरह से बचा रहे हैं। और हमें नहीं भूलना चाहिए, दबंग जातियों का, वह ठाकुर समाज से आते हैं, उनके साथ कोई कॉन्फ्लिक्ट में जाने के लिए मोदी सरकार तैयार नहीं है। और यौन शोषण एक बड़ी मुद्दा नहीं है, कभी पहले नहीं रहा, और उनको लगता है डेरा सच्चा राम रहीम ने जिस तरह से जिताया है हरियाणा में, दोबारा भी वो जिता सकते हैं।
एक लाइन मैं अपनी बात कहना चाहता हूं मुकुल जी, मुझे लगता है कि हरियाणा में और पश्चिम उत्तर प्रदेश में जो महिला पहलवानों के पक्ष में काम करने वाली शक्तियां हैं या जो संगठन हैं, उनको सतर्कता, सावधानी ये बरतनी चाहिए कि ये आंदोलन खापों का आंदोलन में न तब्दील हो जाए। ये सामाजिक आंदोलन है, ये पूरे समाज का आंदोलन है, सिर्फ महिलाओं का ही नहीं है, और खापों का तो हरगिज नहीं होना चाहिए। अगर केवल इसको खाप आंदोलन आप बना देंगे जैसा हुआ हाल के दिनों में, तो मैं समझता हूँ कि ये ये आइसोलेट हो जाएगा। दूसरी जो समाज की शक्तियां हैं जो इसमें इन्वॉल्व होती हैं,
नहीं खाप देखिए खाप इसलिए भी आई किसान भी आए किसान ज़्यादातर जाट समुदाय से हैं इधर तो खाप से भी।
जी हाँ, जी हाँ, जी हाँ, तो उसमें बहुत आसानी BJP को हो जाएगी।
और महिला पहलवान जंतर मंतर पर बैठी दिल्ली के जंतर मंतर पर है ना वो सबका आह्वान था। तो कोई बना दे या बन जाए ऐसा नहीं है। लोगों को नागरिक समाज को खुद भी सोचना है कि कोई आंदोलन क्यों है और वो कहाँ जाएगा।
या
खैर अब बढ़ते हैं दूसरे मुद्दे की तरफ़। दूसरा मुद्दा है Manipur और उत्तराखंड का। जिस तरह दोनों जगह राज्य फेल है दोनों जगह हालात बिगड़ रहे हैं उनके क्या मायने हैं? उर्मिलेश जी क्या है इस पर आपका पंच?
मुकुल जी, मैं जितना देख पाता हूं कि भारतीय जनता पार्टी के नेतृत्व वाली सरकारें दूसरे बहुत सारे मसलों में हो सकता है कामयाबी अपनी दर्ज कराती हो, लेकिन गवर्नेंस का मामला जिसके लिए जनता उनको चुनती है, गवर्नेंस में कोई भी ऐसी सरकार नहीं है। थोड़ा बहुत अगर अगर छोड़ दिया जाए तो गोवा के बारे में माना जा सकता है जो एक छोटा स्टेट है, नहीं तो कोई प्रदेश इस देश का नहीं है जहां अच्छी गवर्नेंस दिखाया हो कभी भी भारतीय जनता पार्टी की सरकारों ने। और ये Manipur उसका ज्वलंत उदाहरण है कि कैसे भारतीय जनता पार्टी और आरएसएस की राजनीति की जो गंदगी है वहां विस्फोट का रूप धारण कर चुकी है।
आ, भाषा क्या है इस पर Manipur और उत्तराखंड पर आपका पंच?
मुकुल, एक बात बहुत साफ है कि भारतीय जनता पार्टी की जो नफरत की खेती है वह देश को सिविल वॉर की तरफ ले जा रही है, गृह युद्ध की तरफ ले जा रही है। Manipur की जलती हुई तस्वीरें इस बात की गवाह हैं कि Manipur को किस तरह से सुनियोजित ढंग से जलाया गया है और जलाया जा रहा है, और अब स्थिति बेकाबू है और उत्तराखंड इसी क्रम में दिखाई दे रहा है। महाराष्ट्र भी पीछे नहीं है, यानी हर तरफ वे कोशिश कर रहे हैं कि धर्म हो, एथनिक मामला हो, हर जगह लोगों को टकराएं ताकि बुनियादी मुद्दों पर कहीं से भी कोई सवाल ना उठे, और हाल अब उनके कंट्रोल से बाहर हैं। मुकुल, क्या है इस पे आपका पंच?
आ, मेरा पंच यही है कि दोनों राज्य Manipur और उत्तराखंड दोनों जगह जो स्थिति है वो राज्य ने पैदा की है, किसी बाहरी तत्व ने पैदा नहीं की है। उन राज्य ने ही उस आग को शह दी है जो बढ़ रही है आज, चाहे वो Manipur का मामला है चाहे उत्तराखंड का, दोनों जगह राज्य के जुड़े हुए तत्व ही जिम्मेदार हैं। आ, इस पर हम चर्चा आगे बढ़ाएं तो Manipur और उत्तराखंड, तो Manipur पर छोटी टिप्पणी आपसे लेंगे उर्मिलेश जी, फिर उत्तराखंड पर बात करेंगे।
देखिए, Manipur का जहां तक प्रश्न है, आमतौर पे एक इंप्रेशन रहा है कि जिसकी सेंटर में सरकार बनती है पूर्वोत्तर पूरा उसके साथ चला जाता है, ये ट्रेडिशन रही है। इस बार भी हुआ। और वैसे भी आरएसएस जब Congress की सरकारें हुआ करती थी नॉर्थ ईस्ट में और कुछ रीजनल पार्टीज़ की, तब भी आरएसएस तीन स्टेट जो नॉर्थ ईस्ट के हैं वहाँ बहुत काम करती थी, उसके प्रचारक थे, उसका संगठन था। और ये काम, ये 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 नज़र इस पर सरकारों की कम रहती थी। जैसे अरुणाचल में, Manipur में, दो जगह दो राज्यों में काफ़ी काम किया आरएसएस ने, इसमें कोई दो राय नहीं है। और जब उनकी सरकार आई तो जो और पार्टियां वहां की थीं उनको भी ग्रैब कर लिया, एक तरह से उनको अपने साथ मिला लिया। तो बहुत सारे जो नेता आज दिखाई देते हैं BJP के, पता चला कि वो किसी रीजनल पार्टी के थे या Congress के थे, बहुत ऐसे लोग हैं।
जी जी।
तो जो अंदर ही अंदर आग जो सुलगाई जाती रही, मैती को कुकी से लड़ाना, उनको फिर नगाओं से लड़ाना कुकी को, इस तरह की चीज़ें चलती रही हैं पूरे के पूरे नॉर्थ ईस्ट में, और उसका खामियाजा हर स्टेट को भुगतना पड़ा है। त्रिपुरा में आपको याद होगा जब चुनाव हुआ था और चुनाव में जब मानिक सरकार लेड गवर्नमेंट गई थी, ख़त्म हुई थी, मतलब उनको अपदस्थ हुई थी, कितनी हिंसा हुई थी और वहाँ क्या-क्या हुआ था, दुनिया के बड़े-बड़े चिंतकों की जो मूर्तियाँ हैं वो गिराई गई थी, वो दृश्य भूल भूला नहीं जा सकता है।
जी। उसके बाद कितनी हिंसा हुई है? जी। जी, लेने।
तो हमारा कहना है कि ये जो है जो पूरी की पूरी प्रक्रिया Manipur में दिखाई दे रही है आपको, ये अचानक नहीं हुई है, इसके पीछे एक लंबी तैयारी है। और वो तैयारी क्या है कि पूरे के पूरे नॉर्थ ईस्ट को इस रूप में रंग देना जिससे कि लगे कि अरे ये भी हिंदू प्रदेश बन गए हैं, सारे के सारे हिंदुत्व का प्रदेश बन गए।
भाषा इस पे मैं सवाल क्योंकि करूँ इस पे कि जैसे कह रहे हैं कि ये जो तैयारी लंबे समय से थी, क्या पर वो तैयारी अब वो उनके हाथ से निकला जा रहा है? चीज़ें जो बढ़ रही हैं, आप जैसे सिविल वॉर की तरफ एक तरह से Manipur आप देख रहे हैं, तो क्या चीज़ें निकल रही हैं और ये बहुत खतरनाक होगा पूरे देश के लिए?
देखिए, दो बहुत अहम खुलासे हुए हैं जिन पर नेशनल मीडिया ने, जैसा कि हम जानते हैं, कोई तवज्जो नहीं दी। सुप्रीम कोर्ट में जो Manipur का ट्राइबल फोरम है, उसने कहा कि केंद्र सरकार अभी तक जो कुछ भी Manipur के लिए कह रही थी वो बिल्कुल बकवास है। पहली चीज ये। दूसरी चीज जो बहुत चेतावनी जो हम सब जानते हैं, Manipur में भी गई थी चुनाव के समय, वहां पे लोग बता रहे थे, साफ दिखाई दे रहा था, Manipur के जो कुकी मिलिटेंट समूह हैं उन्होंने ऑफिशियल स्टेटमेंट जारी करके कहा है, दो लोगों के नाम लिए हैं, आरएसएस प्रचारक और भाजपा के नेता राम माधव का नाम लिया है, Himanta Biswa Sarma का नाम लिया है जो असम के मुख्यमंत्री हैं, और कहा है कि किस तरह से इन लोगों ने जो कुकी मिलिटेंट हैं उनका इस्तेमाल किया विधानसभा और लोकसभा चुनाव में। ये सारे आधिकारिक बयान हैं। तो ये पता चलता है कि जिस तरह से नफरत की खेती बोने की कोशिश थी, इस तमाम जो मिलिटेंट सेक्शन है, क्योंकि ये इस समय जो स्थिति है, ना मैतेई को भरोसा है इस केंद्र सरकार पे, ना कुकी को भरोसा है। एक रत्ती जिस तरह से दिल्ली में वो प्रदर्शन कर रहे हैं कुकी समाज के लोग, वे कह रहे हैं कि तुरंत आप राष्ट्रपति शासन लागू करिए। और मुझे लगता है देश के इतिहास में यह पहला मामला होगा कि जहां एक राज्य 3 मई से जल रहा है, 3 मई, हम आज चर्चा कर रहे हैं जून में, जून आधा बीत गया है, उस समय तक लोगों को मरने के लिए छोड़ दिया गया है। कल ही 9 लोग मारे गए हैं, ये वो हैं जो हमें पता चल रहे हैं।
नहीं, मैं वही कह रहा हूं कि जैसे
तो यानी हालत जो है आ, इनके कंट्रोल से बाहर है और अपनी विफलता छुपाने के लिए ये राष्ट्रपति शासन नहीं लगा रहे ताकि मैतेई बहुल।
तो नहीं, मैं वही नहीं, पर ये बड़ा मजेदार है इस समय कि राष्ट्रपति शासन किससे मांगा जा रहा है? केंद्र से मांगा जा रहा है। हम बिल्कुल साफ जानते हैं कि राष्ट्रपति शासन तो है, पर वो किसका शासन होता है?
BJP का शासन,
केंद्र का शासन होगा। और केंद्र में कौन है? BJP. BJP और BJP ही वहां शासन में।
अल्टीमेटली सारे एडवाइजर जो बैठाए जाएंगे उनके होंगे।
तो इससे भी अगर हालात संभलने होते तो इसी इसमें संभल जाते।
नीति क्या थी और वो नीति कैसे हाथ से निकल गई और कैसे एक राज्य पूरा जल रहा है और उससे पूरा पूर्वोत्तर चपेट में आ सकता है। पिछले दिनों काफी झड़प भी हुई इस तरह से। तो ये एक बड़ा आ, समस्या है, इसलिए मैं कह रहा हूं, मैं इस, इसी उससे आगे बढ़ूंगा उत्तराखंड की तरफ कि यही चीज जैसे जो बोया, जो आपने भी कहा, वही काट रहे हैं, वो भस्मासुर जो पैदा हुए हैं और जो स्थितियां पैदा हुई हैं, आपने कुछ नफे नुकसान देखे और आपने ये नहीं देखा कि क्या होगा उसके बाद। उत्तराखंड में भी इसी तरह लैंड जिहाद और लव जिहाद, ये कोई फ्रिंज एलिमेंट ने नारा नहीं दिया, ये मुख्यमंत्री ने नारा दिया। वहां के पुष्कर सिंह धामी ने नारा दिया कि हम लैंड जिहाद नहीं होने देंगे, लव जिहाद नहीं। लव जिहाद का मामला यह है कि उनके विधायक जो पूर्व विधायक रहे हैं और इस समय नगर पालिका के अध्यक्ष हैं, उन्हें अपनी बेटी की शादी जो एक अंतर्धार्मिक विवाह था उसे रद्द करना पड़ा।
जी।
उन्हीं के पार्टी से जुड़े लोग पुरोला से भागने को मजबूर हैं। तो उत्तराखंड उत्तराखंड जिस तरह जल रहा है, मैं मणिपुर से उत्तराखंड की तरफ आऊंगा, उसे आप किस तरह से बताएंगे, कैसे डिफाइन करेंगे?
देखिए, आप देखिए, भारतीय जनता पार्टी का एक बड़ा नेता जो काफ़ी पैसे वाला, वो होटल में एक लड़की वहाँ पे जो घटना घटी थी आपको याद होगा बहुत पहले, उस केस में आज तक उस लड़की की हत्या कर दी गई और नृशंस हत्या,
जी,
अंकिता भंडारी।
अंकिता भंडारी, और उस पर बहुत सारे बाबेला मचा। आई मीन स्वयं BJP की जो बड़ी बड़ी जो नेत्रियां हैं, मतलब महिला जो नेता हैं, उन्होंने आवाज़ उठाई, कुछ नहीं हुआ पूरे उत्तराखंड में और इतनी बड़ी बड़ी घटनाएं हुई। आज जो हो रहा है लव जिहाद से लेकर के और दूसरे जिहाद की बात जो की जा रही है, लैंड जिहाद, तो ये ये सारा का सारा जो है ये वाकई ये इनकी अपनी राजनीति है।
लैंड जिहाद, जी,
पूरे प्रदेश को जलाना, ऐसा लगता है कि पूरे प्रदेश को उसी उसी आग की लपटों में छोड़ दिया जाए, ये इनकी मंशा है। और दूसरी बात एक जो दिखाई देती है मुझे उत्तराखंड में कि अब जैसे इनके पास कोई डेवलपमेंट की स्कीम नहीं है, एक टूरिज्म का एक, एक, एक जो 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 सेचुरेशन पॉइंट पर पहुंच गया उत्तराखंड। आप उत्तराखंड में जाइए पहाड़ पर गर्मियों में, आप पाएंगे कि जाने के लिए रास्ते बंद हो जाते हैं। जहां एक घंटे की दूरी है वहां छः छः घंटे पाँच पाँच घंटे लग रहे हैं। ये हाल है उत्तराखंड में टूरिज्म का। दूसरी बात ये कहते हैं कि हम धार्मिक टूरिज्म को बढ़ाएंगे, लेकिन धार्मिक टूरिज्म बढ़ाने के नाम पर जिस तरह से पहाड़ों के साथ खिलवाड़ किया जा रहा है, जिस तरह ग्लेशियर्स पिघल रहे हैं, जिस तरह से तूफान, नदियां, नदी नदी जो है वहाँ की नदियां जो बर्बाद हो रही हैं, अब उसके लिए कुछ नहीं कर पा रहे हैं। अब क्या कर रहे हैं, हम समान नागरिक संहिता लागू करेंगे। तो समान नागरिक समान नागरिक संहिता लागू करने के लिए अभी मैं देख रहा हूं पिछले छः सात दिनों से जब से लव जिहाद ये सब चल रहा है, उसके समानांतर अखबारों में मुख्यमंत्री और माननीय प्रधानमंत्री की फोटो के साथ विज्ञापन छापे जा रहे हैं अंग्रेजी हिंदी अखबार में, और मुझे लगता है कल या परसों भी छपा था।
मतलब मुद्दे डाइवर्ट कर रहे हैं। आ,
तो सवाल ये कोई उठाने वाला वहाँ नहीं है कि भाई इतनी परेशानी है उत्तराखंड के लोगों को, आप समान नागरिक संहिता की बात कर रहे हो तो समता की बात क्यों नहीं करते? आखिर उसी संविधान में डायरेक्टिव प्रिंसिपल में आर्टिकल 39, आर्टिकल 39, ये आर्टिकल 44 है समान नागरिक संहिता, उसके पहले एक आर्टिकल है 39, आप उस पर क्यों नहीं ध्यान देते जिसमें समानता की बात की गई है, जिसमें नेचुरल रिसोर्सेज पर कब्जा कुछ लोगों का नहीं होना चाहिए, पब्लिक का होना चाहिए, ये उसमें रिकमेंड किया गया है, उस पर आप क्यों नहीं बात करते हो?
लेकिन देखिए यहाँ तो डिजाइन दूसरी है ना, यहाँ पे डिजाइन जो है ना, नहीं बर्बाद नहीं, मुझे लगता है कि यहाँ इनकी डिजाइन दूसरी है, क्योंकि जोशीमठ पे बुरी तरह से घिरे, बेरोजगारी पर, क्योंकि जोशीमठ का मामला पुराना नहीं है, अभी का मामला है, अभी आप घिरे, चार धाम यात्रा को लेकर जो कंस्ट्रक्शन चल रहा है, जिस बड़े पैमाने पर पहाड़ों का और रास्तों का विध्वंस हो रहा है, उसको लेकर लोगों में नाराजगी है।
पूरे स्टेट को बर्बाद करना है,
ऐसे में मुझे लगता है कि ये कोई ऐसा नहीं है कि ये किसी और के हाथ में चला गया, ये सुनियोजित डिजाइन है, क्योंकि वो यही खबर चाहते हैं, इसी खबर के बहाने वो पूरे उत्तर भारत में, क्योंकि आप देखिए महाराष्ट्र से अगर आप रेखा खींचिए ऊपर तक की, उत्तराखंड तक की, डिस्टेंस बहुत ज्यादा है नक्शे पे, लेकिन आपको साफ दिखाई देगा तकरीबन यही पूरा का पूरा हिसाब है। और उसमें एक चीज और मुकुल जो मुझे साफ दिखाई दे रही है, इस सारे मामले में, चाहे पहलवान का मुद्दा हो, चाहे मणिपुर का मुद्दा हो, चाहे उत्तराखंड का मुद्दा हो, बुनियादी तौर पर एक मनु संविधान लागू करना, महिलाओं और अल्पसंख्यकों को बाहर करना डिस्कोर्स से, उनको दानव के तौर पर, क्योंकि हमारे टीवी चैनल दैत्य और दानव बता रहे हैं मुसलमानों को, इसी बहाने उनको अपनी टीआरपी बटोरने का मौका मिल रहा है। तो ये एक बहुत प्लान्ड वे में जलाना और अपने वोट बैंक को सुदृढ़ करने की रणनीति है।
हाँ, मैं भी भाषा इस पर जी हाँ, दोनों अलग हैं, लेकिन वहाँ राज्य फेल हुआ है और राज्य ने ही ये स्थितियाँ पैदा की हैं,
मणिपुर और उत्तराखंड अलग है।
पैदा किए हैं, बिल्कुल।
मेरी इस बात पर ही मेरा आ, कहना है। और उत्तराखंड के संदर्भ में मैं ये भी कहूँ कि जैसे आपने कहा, ये बिल्कुल सही है कि बेरोजगारी और महंगाई, पेंशन, पुरानी पेंशन, इन सबको लेकर आंदोलन है और इस सब पर सरकार फेल है। तो अब क्या करे? कर्नाटक से उसने सबक नहीं लिया। सबक उसने क्या लिया मेरे समझ के हिसाब से, उसने कर्नाटक से सबक लिया कि और अपने हिंदुत्व के एजेंडे को और तेजी से आगे बढ़ाया जाए। BJP की एक खासियत है, जब वो जीतती है तो बौरा जाती है और जब हारती है तो बौखला जाती है। तो वो बौखलाहट में अब आप देखेंगे सब जगह वो कुछ कुछ ऐसे ही कदम उठा रही है। और ये बौखलाहट ही है कि एक सांसद के खिलाफ भी वो इतने लोगों के इकट्ठा होने पर कार्रवाई नहीं कर सकी, कि उसे डर है कि कहीं मेरे वोट ना खिसक जाए, तो वो और ज़्यादा हिंदुत्व पर फोकस कर रही है। तो चलते हैं अब तीसरे मुद्दे की ओर। तीसरा मुद्दा है Jack Dorsey, जो ट्विटर के पूर्व सीईओ हैं। उन्होंने कुछ खुलासे किए हैं। उन्होंने बताया कि भारत सरकार ने कैसे उन्हें रोकने की कोशिश की, कैसे उसे धमकी दी किसान आंदोलन के दौरान भी। तो इस पर उर्मिलेश, क्या है आपका पंच?
देखिए मुगल मुकुल जी देखिए, मैं समझता हूं कि Jack Dorsey के मामले में भारत सरकार का जो अप्रोच रहा है, और मैंने देखा कि टेलीविज़न चैनल्स जो हैं, जिनको प्यार से मैं टीवीपुरम कहता हूं, तो ऐसा लगा मुझे देखकर कि टीवीपुरम और सरकार ने दोनों ने गठबंधन कायम कर लिया है Jack Dorsey पर हमले के लिए। लेकिन Jack Dorsey ने जो सवाल खड़े किए हैं उनका तो जवाब ही नहीं दे रहे हैं, उसको एड्रेस ही नहीं कर रहे हैं उन सवालों को। सवालों को एड्रेस कौन करेगा, ये सरकार का काम है। तो ये मुझे लगता है कि सरकार इस मामले में एक्सपोज हो गई है।
आ, भाषा क्या है इस पर आपका पंच?
एक बात बहुत साफ है कि इस संगोल युग में राजा को डिसेंट पसंद नहीं है और लिहाजा जो खुलासा हुआ है वह बता रहा है कि किस तरह से जो हम सब जानते रहे हैं कि विरोध के स्वर को दबाना, उस पर रेड डालना, यह सब काम होता रहा है, उसको एक बार और प्रमाण मिला है और प्रमाण Twitter के एक्स सीईओ से मिला है। यानी हम आप नहीं, सीधे सीधे वह संस्था का पूर्व अध्यक्ष बोल रहा है कि इस तरह से हुआ, इस तरह से रेड पड़ी। मोदी युग में किस तरह से संस्थाओं को कंट्रोल किया जाता है, इसका एक और प्रमाण अंतर्राष्ट्रीय मंच पर हमें मिला है। यह इसकी अनदेखी निश्चित तौर पे करेंगे तंत्र कर रहा है और हमला बोल रहा है। मुकुल, क्या है इस पे आपका पंच?
आ, मेरा कहना बिल्कुल साफ है कि चाहे वो Facebook का इस्तेमाल हो या Twitter को धमकी देने का मामला हो, दोनों ही मामले ऐसे हैं कि सरकार अपनी आलोचना बिल्कुल बर्दाश्त नहीं करती। और ये तो इनके जो पूर्व सीईओ हैं या Facebook है, इनके ये तो विदेशी प्लेटफॉर्म भी कहे जा सकते हैं, लेकिन अपने ही देश में अपना ही राज्यपाल रहा व्यक्ति, अपनी ही पार्टी का व्यक्ति अगर कोई सवाल उठाता है उसे भी एड्रेस नहीं करती है सरकार और उसे भी षड्यंत्र और साजिश के खाने में धकेल देती है। यही सरकार का पूरा रवैया हो गया है। आ, तो इस पर अब हम चर्चा बहुत छोटी सी संक्षेप में चर्चा करेंगे। आ, भाषा आपसे शुरू करते हैं। आ, Jack Dorsey पर इतना हमलावर जो हुई है BJP, वो क्यों ऐसा आप देख रहे हैं?
क्योंकि बेपर्दा एक बार और हो गए। हिंडनबर्ग की रिपोर्ट इससे पहले आई थी, तब भी उस पर हमला बोला था जब उन्होंने बताया था कि मोदी और अडानी जी में क्या रिश्ता है। और ये रिपोर्ट इसलिए बहुत अहम है क्योंकि हम सबने देखा था, इसका प्रमाण उन्होंने बाकायदा क्रमबद्ध ढंग से बताया कि किसान आंदोलन, खास तौर से देखिए किसान आंदोलन जिसने मोदी सरकार को झुकाया, उस आंदोलन से पक्ष में जुड़ी हुई खबरों को, ट्वीट को, पत्रकारों को बैन करने के लिए किस हद तक मोदी सरकार जा सकती है, ये सिर्फ देश में खुलासा नहीं है, यह अंतर्राष्ट्रीय मंच पे खुलासा है। और ये निश्चित तौर पर मोदी सरकार जो विश्व गुरु बनना चाहते हैं उनकी इमेज पर एक ठप्पा लगाती है, एक बदनामी लाती है।
और उर्मिले जी, Jack Dorsey कोई पहली बार ये आलोचना नहीं कर रहे और किसी एक देश की नहीं कर रहे हैं। उन्होंने इसी सिलसिले में टर्की का भी नाम लिया जिस तरह से, आ, लेकिन इसे एक देश पर हमले की तरह क्यों बताया जा रहा है?
देखिए, उसकी वजह यह है कि <clears throat> चूँकि मौजूदा जो सरकार है वो इस तरह के जो आ, मल्टी आ, जो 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 ब्लॉगिंग प्लेटफॉर्म्स हैं, माइक्रो ब्लॉगिंग प्लेटफॉर्म्स हैं, जो सोशल मीडिया नेटवर्क है, इनका भरपूर इस्तेमाल करने में उस्ताद मानी जाती रही है। उनको लगा कि भाई हम तो इनके हेडक्वार्टर्स जाते रहे हैं, ये जब आते हैं तो इतना हम खैर मकदम करते रहे हैं, तो हम जो कह रहे हैं वो तो मानना पड़ेगा। लेकिन इन्होंने तो माना नहीं उस तरह से, क्योंकि उनकी दरअसल एक सोच या मिजाज अलग है। मैं ये नहीं कह रहा हूँ कि Facebook, Twitter ये दूध के धुले हुए हैं, बिल्कुल नहीं। इनकी अपनी politics है, इनकी अपनी पॉलिटिकल इकॉनमी है, इसमें कोई दो राय नहीं है। लेकिन ये मत भूलिए कि अमेरिका की भी आलोचना ये कर देते हैं, ये अपने देशों की भी आलोचना कर देते हैं, अपने पूंजीवादी देशों की भी करते हैं। तो इस मामले में, किसान आंदोलन के मामले में सरकार ने बाकायदे लिस्ट दी, इतने लोगों का आप सस्पेंड कर दो, इतने लोगों को आप खत्म कर दो, इनको नहीं दिखाना चाहिए, इनके सस्पेंड कर दो। अब ये बात जो है उनको उनको नागवार गुजरी।
जी।
पहले तो उन्होंने वाकई सस्पेंड किया कई मामलों में, लेकिन जब सर के ऊपर पानी बहने लगा तो उन्होंने इनकार करना शुरू किया। धमकी साफ दी गई, अब उसका तो कोई जवाब नहीं सरकार के पास है कि हम आपको रेड डालेंगे, आपको गिरफ्तार कर
कि रेट कैसे डलवा दिया आपने?
और रेड डाली गई।
और रेट डाली गई।
लेंगे आपके ऑफिसों में, और रेड डाली गई, और रेड डाली ही नहीं गई। इसके बाद इन्होंने कहा कि अभी मैं देख रहा था एक डिबेट एक टेलीविजन चैनल पर, सरकार का प्रवक्ता और टेलीविजन की एंकर दोनों का एक एक चेहरा दिखाई पड़ा। कहा कि नहीं, कोई पत्रकार की गिरफ्तारी नहीं हुई।
जी।
मनदीप पुनिया ने खुलेआम कहा हमारे शो में, न्यूज़ क्लिक के शो में, उसने कहा कि भाई मैं अमुक तारीख को गिरफ्तार हुआ, अमुक तारीख को मैं छूटा।
जी। जी जी जी।
अब फिर भी झूठ बोले जा रहे हैं।
मतलब वो गिरफ़्तार नहीं हुए तो बाकी लोग कैसे पत्रकार हैं?
जी। तो मेरा भी इस पे यही मानना है, मैं अपनी राय रख दूँ कि जैसे भाषा ने भी कहा कि हिंडनबर्ग की रिपोर्ट आई, उससे पहले ये बीबीसी डॉक्यूमेंट्री आई। ये सरकार ये चाहती है कि सच किसी भी तरह बाहर ना आए, कोई भी असहमति है, कोई भी आलोचना है, कोई भी सवाल है, वो बाहर ना आए। वो अगर उसके हित में इस्तेमाल होता, Facebook को उसने इस्तेमाल किया। हमारे यहाँ परंजय गुहा ठाकुरता ने उन पर एक किताब लिखी कि Facebook का किस तरह इस्तेमाल किया गया, Twitter को किस तरह दबाया जा रहा है, साफ है।
किताब किताब।
किसान आंदोलन से किस तरह डर पैदा हुआ था। तो इससे दो, एक चीज तो ये साफ हुई कि वो सच को दबाना चाहती है, लेकिन इससे ये भी साफ हुआ कि सच मुख बार बार बीच उठकर बोलता है, मुखर होता है और उससे सरकार को डर भी लगता है। आ, मुझे लगता है कि इसी नोट पर हम अपनी बात खत्म करें। आ, हाँ, वो बार बार आएगा, वो आपके सामने आएगा और उसका कभी ना कभी आपको जवाब देना होगा, खामियाजा भुगतना होगा।
कि सच का भूत दबाए नहीं दबता है।
आ, तो दोस्तों, आज की इंडिया की बात में बस इतना ही। आ, आ, हमें दीजिए इजाज़त। आप हमसे जुड़े, बहुत बहुत शुक्रिया। हमारे Facebook पेज को लाइक कीजिए, Twitter पर जुड़िए, हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, हमारी वेबसाइट पढ़िए और पढ़ाइए। शुक्रिया, धन्यवाद।